बात राजधानी दिल्ली की, जिसमें पांचवें ongc para games की शुरुआत हुई। केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने इन खेलों का उद्घाटन किया। इस मौके पर उन्होंने पैरा खिलाड़ियों की हौसला अफजाई करते हुए कहा कि देश के पैरा एथलीट्स लगातार वैश्विक पटल पर न केवल पदक जीत रहे हैं, बल्कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर देश के पैरा एथलीटों ने खुद को एक नया आयाम दिया है।
देश के पैरा एथलीट लगातार विश्व स्तर पर अपने जोरदार प्रदर्शन से देश का दिल जीत रहे हैं और उनके इस प्रदर्शन को सरकार के साथ साथ तमाम सरकारी और गैर सरकारी संस्थाओं की ओर से भी बढ़ावा दिया जा रहा है। इस दिशा में शुक्रवार को पांचवें ongc para games की शुरुआत हुई। इन खेलों में दो सौ उनचास ONGC से जुड़े पैरा एथलीट हिस्सा ले रहे हैं। इन खेलों का लक्ष्य जमीनी स्तर पर पैरा खिलाड़ियों को आगामी स्तर की प्रतियोगिताओं के लिए तैयार करना और उनके अंदर आत्मविश्वास की भावना को बढ़ाना है। इस मौके पर केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी भी मौजूद रहे, जिन्होंने पैरा खिलाड़ियों की हौसला अफजाई करते हुए कहा कि देश के पैरा एथलीट लगातार विश्व मोर्चे पर न केवल पदक जीत रहे हैं, बल्कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर देश के पैरा एथलीटों ने खुद को एक नया आयाम दिया है।
In spite of the challenges that you faced, you have shown determination, you have shown courage and grit so that you have not only overcome those challenges, but you've defined a new and, if I may be allowed to say so, a more humane society. जो हमारे भारत की पैरालंपिक्स में प्रगति हुई है, टोक्यो पैरालंपिक्स में टोटल मेडल्स 19 थे, 5 gold, 8 silver, 6 bronze. Asian para games जो 2023 में हांगझू में हुए, वहाँ पे हमने 111 मेडल्स जीते, 29 गोल्ड, 31 सिल्वर, 51 ब्रॉन्ज।
टोक्यो पैरालंपिक और हांगझू पैरा एशियन गेम्स में भारतीय पैरा एथलीटों ने जो शानदार प्रदर्शन किया, वो इस ओर इशारा करता है कि देश के पैरा एथलीट जमीनी स्तर पर मिल रही सुविधाओं के बल पर खुद को आगे बढ़ा रहे हैं और इस तरह के आयोजन इन्हें मानसिक तौर पर और मजबूती देते हैं। Gaurav Kumar, DD News, Delhi.